अगर आप Mumbai शिफ्ट करने की सोच रहे हो तो ये गाइड आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी। Mumbai में टिकना आसान नहीं है, बट अगर आप प्रैक्टिकल और फोकस्ड हो तो ये पॉसिबल है। सबसे पहला स्टेप है यहाँ का रेंट सिस्टम और lifestyle समझना। Actors के लिए सस्ती जगह है Versova Village, थोड़ा कम बजट में रहने का ऑप्शन मिलता है। अगर भीड़ भाड़ से बचना हो तो बोट लेकर मड़गांव भी जा सकते हो। मेट्रो कनेक्शंस के साथ वर्सोवा और मड आराम नगर के पास, जो एक actors हब है, perfect for aspiring actors. Andheri, Goregaon, Malad, Juhu actors और क्रिएटिव प्रोफेशनल्स के बीच काफी Popular है और काफी एक्सपेंसिव भी। Mumbai के हर कोने से लोकल ट्रेन्स और मेट्रो से इजीली कनेक्ट हो सकते हो। साथ में पब्लिक ट्रांसपोर्ट, बसें और ऑटो भी है, लेकिन यहाँ जाम भी बहुत होता है। अब बात करते हैं महीने के खर्चे की। हाउस रेंट, आप अकेले रहेंगे या शेयर करेंगे ये आपके ऊपर है। वन BHK अगर चार लोग शेयर करते हैं तो भी महीने का पांच हजार आ ही जाता है। खाना दिन का दो सौ रुपए पकड़ लें, फिर भी ये महीने में छह हजार रुपए बनता है। ये घर के बने खाने या बाहर खाने पर निर्भर करता है। अब बाकी ट्रैवल, यूटिलिटीज और अनुषंगिक खर्च भी, सब मिलाकर टोटल खर्च पंद्रह हजार रुपए तो कैसे भी क्रॉस होगा, वो भी बहुत ही लो lifestyle के साथ। महीने के कुल अनुमानित खर्चे, लो बजट पंद्रह हजार से तीस हजार रुपए, मॉडरेट बजट तीस हजार से पचास हजार रुपए, High Budget पचास हजार से अस्सी हजार से अधिक। Mumbai में सर्वाइव करने के लिए प्रैक्टिकल और स्मार्ट होना जरूरी है। फाइनेंशियल प्लानिंग के बिना फोकस रखना मुश्किल हो सकता है। कोई सवाल हो तो कमेंट में पूछ सकते हो। All the best for your future.